हेलो एवरीवन, तो आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ जो BUILDSKILL की तरफ से मैंने मंगवाया है। ये build, BUILDSKILL डॉट कॉम से मैंने मंगवाया है और इसमें मैंने ये पाँच पीस का पौधों को लगाने वाला जो टूल होता है ना, गार्डन टूल, वो मंगाया है। इसमें मैं मुझे ट्रांसप्लांटर मिला है एक, ये देखिए इस तरह का। ये फाइव पीस का सेट है और यहाँ पे है दूसरा ट्रॉवेल। इसमें, आ, तीसरा जो मुझे मिला है वो है फोक। इन टूल से बहुत आराम से आप पौधों को लगा सकते हैं, निकाल सकते हैं, उनकी सीडिंग कर सकते हैं। चौथा है कल्टीवेटर। ये देखिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। अभी मैं आगे इसको अच्छे से दिखा दूंगी आपको। और पांचवा जो टूल है वो वीडर है। तो इस तरह से फाइव टूल मुझे मिले हैं। और फिर बता दूं ये BUILDSKILL डॉट कॉम से मैंने लिया है। यहाँ पे हर एक की लंबाई मैं ऊपर की तरफ आपको दिखा दूंगी। नीचे प्लास्टिक लगा हुआ है जो बहुत अच्छी क्वालिटी का है। ऊपर ये मेटल का है और बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ है। ब्लैक मेटल फिनिशिंग में ये है और ये आप देख सकते हो ईच की लेंथ भी बहुत अच्छी है और काफ़ी हैंडी भी है। तो इसमें एक कलर ऑप्शन और है, ऊपर मैं स्क्रीन पे लगा दूंगी। अराउंड फोर हंड्रेड का ये मुझे पड़ा है फाइव पीस का सेट। तो अगर आप लेना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से इन चीज़ों को ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा स्टडी पीस मिल रिसीव हुआ है मुझे। तो आज की इस वीडियो में मैं इस तरह के लिड का यूज़ कर रही हूँ। आप पुराने इस तरह के डब्बे किचन के जो होते हैं उनके ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं। मैं ये फूड वाले जो पैकेट आते हैं उनका मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें। तो आप कोई भी ले लें जो प्लास्टिक का है। और एक छोटा सा हमें कोई भी एक ढक्कन लेना है जिससे हम सर्कल को निकाल सकें। कोई भी राउंड छोटा सा ढक्कन ले लीजिए आप और इस तरह से उस पर रख करके हम इनको ड्रॉ कर लेंगे सर्कल को। तो यहाँ देखिए एक लिड में मैंने तीन पीस ड्रॉ किए हैं। इसी तरह से ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद से इनको सीज़र की हेल्प से कट करके अलग कर लीजिए। इस सर्कल को अलग कर लिया मैंने, ये देखिए इस तरीके से करने पर ये बाहर आ जाएगा। और यहाँ पे तीनों पीसेस मैंने निकाले हैं। अब करना यह है कि बीच में एकदम ना इसके मार्क लगाना है एक। तो पेन या स्केच से किसी से मार्क लगा लीजिए बीच में एकदम सेंटर में। और उसके बाद से किसी भी नुकीले टूल से या कंपास की हेल्प से इसको हम बीच में होल कर लेंगे। ऐसे देखिए होल कर लिया मैंने।
थोड़ा बड़ा रखना है होल तो इसको थोड़ा और बड़ा रखेंगे। तो यहाँ देखेंगे थोड़ा सा बड़ा बड़ा मैंने होल करा है। आप किसी चीज़ को गर्म करके भी इसको होल कर सकते हैं। अब यहाँ पे रुई लेना है और इसकी हमें बनानी है बाती। तो थोड़ा सा पानी हाथ पे लेंगे या ऑयल ले लीजिए हल्का सा। हल्का सा पानी ले करके जब बनाएंगे तो ये बहुत अच्छे से बन जाएगी। तो बस इसको इसी तरह से मूव करके हथेलियों पे और जैसे बाती बनाते हैं वैसे बना लीजिए। तो इस तरह से रेडी कर लेना है। बाकी पीसेस को भी मैं इसी तरह से रेडी कर लूँगी। ये देखिए, यहाँ पे नीचे की तरफ से हम इनको कट कर लेंगे थोड़ा-थोड़ा कट करके। इस जो शीट बना के रखी है प्लास्टिक वाली, उसके अंदर होल में इसको हम इंसर्ट कर देंगे ऐसे। बहुत ज़्यादा ऊपर बाती नहीं निकालनी, इतना रिक्वायरमेंट हो उतना निकालिए। नीचे से थोड़ा कटिंग कर देंगे, ऐसे सेट हो जाएगा। थोड़ा-थोड़ा कट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे। इसी तरह से दूसरा पीस हम कट कर लेंगे लगा के। यहाँ मैंने तीन ही पीस बनाए हैं। आपको जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी बाती बनाइए, उतनी प्लास्टिक शीट को कट कीजिए। तो नीचे से थोड़ा छोड़ते हुए कट करना है ताकि ये पानी में अंदर डीप रहे और आपकी जो आ, कैंडल है वो जलती रहे। तो यहाँ देखेंगे तो हमने इसको रेडी कर लिया इस तरीके से। अब यहाँ पे आ, मैं ले रही हूँ शीशे की बाउल। आप चाहो तो ग्लास ले सकते हैं या फिर जैम चटनी का जो कंटेनर आता है ना, जिसको वॉश करके यूज़ कर सकते हैं। जो भी लेंगे शीशे का लेंगे क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट होगा और उसमें से आ, कलर्स जो है दिखेंगे। तो बाउल में मैंने हाफ पानी डाला है, मतलब हाफ बाउल भरना है इसमें, पूरा फिल नहीं करेंगे। तो इस तरह से हाफ डाल करके यहाँ पे ना मैं यूज़ कर रही हूँ वाटर कलर। इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए आपके पास जो कलर है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें वाटर कलर डाला है। तो यहाँ पे देखेंगे तो मैंने दो तीन शेड अपने हिसाब से लिया है। आपके पास जो भी कलर अवेलेबल है, जो भी प्यारे प्यारे कलर हैं, आप उनको इंक्लूड करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा। मैंने इसमें येलो डाला है, ग्रीन डाला है और ये पिंक शेड डाला है, ये देखिए। और इस तरह से ही इसका लुक बहुत अच्छा आ रहा है।
तो अब नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप जो है इसमें हम ऑयल डालेंगे। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, कुकिंग ऑयल जो भी आप यूज़ करते हैं। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें पड़ेगा एक कटोरी में। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं इनको आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ और ऊपर की तरफ आप देखेंगे इस कटोरी में तो आपको ऑयल नज़र भी आएगा। तो इस तरह से तीनों को सेट कर लेंगे। अब इनको डेकोरेट करना है तो डेकोरेट करने के लिए ये मेरे पास थोड़ी सी इस तरह की गोटा पट्टी पड़ी हुई है, तो इनको मैं ले रही हूँ। आपके पास स्पार्कल है या फिर आपके पास जो आ, स्टार्स होते हैं कपड़े वगैरह में लगते हैं, पर्ल, लाइट वेट पर्ल है, आप उनका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इनको डाल रही हूँ और चार पांच फोल्ड किया है मैंने और सीज़र की हेल्प से एकदम बारीक इनको कट करना है। तो यहाँ देखेंगे तो एकदम बारीक मैंने इसको कट किया है। इसको कई फोल्ड करेंगे तो बहुत आराम से कट हो जाएगा। आप इसकी जगह पर चाहें तो गोटे में जो किनारी आती है ऑलरेडी इस तरह की स्पार्कल वाली, उसको भी निकाल के यूज़ कर सकते हैं। ड्राई फ्लावर है, ड्राई लीव्स है, उसको भी आप इसमें डाल सकते हैं। और मल्टी कलर की थर्माकोल बॉल है तो उसको भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये यूज़ किया है। तो ऑप्शन आपके पास बहुत हैं, आपको जैसे अच्छा लगे आप उसको डेकोरेट कर सकते हैं। अब इन जो प्लास्टिक शीट्स थी उनको हम इनमें पहले सेट कर लेंगे। तो इस तरह से पकड़ के और इनके ऊपर रख दीजिए। ये देखिए अब इसे ये इसमें सेट हो जाएंगी और उसके बाद से हम इनको स्पार्कल डाल के पूरा कंप्लीट करेंगे। तो ये मैंने कटिंग करके रखी थी, बस इनको ऊपर ऊपर से मैं डाल रही हूँ। मेरे पास सिल्वर थी, अगर गोल्डन होती तो वो भी मैं यूज़ करती। दोनों शेड डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा इसमें। ये देखिए आप इसका लुक ऐसे ही देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो इस तरह से मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और कैंडल के साइड साइड डालिए, बस इसको इस तरह सेट कर लेना है। अब यहाँ पे इसका एक लुक आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, ये देखिए। तो अब चलिए मैं इनको चला करके दिखा देती हूँ आपको कि आपकी आज जो फ्लोटिंग कैंडल है पानी से बना के रेडी की गई है, वो जलने के बाद कैसी दिखेगी।
बहुत ही प्यारा लुक है। आपको किसी भी ओकेशन पे इसको बना के रेडी करना है तो आप कर सकते हैं। ये देखिए, थोड़े से तेल से और पानी से ये बना के रेडी आप कर लीजिए और किचन का कंटेनर लग
वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye.